बिसमिल्लार रह्मान रहीम असलाम निकम लास 10 का फिजिक्स का आजमाना बच्छा च्टा लेक्चर है जिसमें हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है डेम्ड उसलेशन का सबसे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं आप एंड पे आ जाएं क्या इसलेशन हैं क्या उसने बताया हमें वो बता रहा है किसी तक कि मजूद की महूदगि में जब हम कोई बाड़ि औॉसलेट करती है को इस तरह की उसलेशन को डेम्ड ऑसलेशन कहते हैं अब आगे हम इसकी थोड़ी explanation देख लिए हैं, यहाँ पे वो mention कर रहा है, vibratory motion of ideal system in the absence of any friction or substance continues indefinitely under the action of restoring force, इसकी आप heading बनाएंगे, vibratory motion of ideal systems, अब ideal system कौन सा होता है, जिसमें बिल्कुल friction को हम zero करते हैं, friction मुझूद ही ना हो, लेकिन यह सिर्फ ideal system है, यह नहीं हम ऐसा तसवर कर सकते हैं, लेकिन real time यह हकीकत में exist नहीं करेगा, उसकी वज़ा क्या है, कि आप जितनी भी surface को plane कर लें, still उसके अंदर friction मुझूद होगी, हाँ यह हो सकता है, कि किसी जगह पर friction की value काम कर दी जाए, और किसी जगह पर friction की value ज्यादा हो, तो हम minimum कर सकते हैं, लेकिन इसको zero हम नहीं कर सकते, तो कम से कम friction हो सकती है, लेकिन बिल्कुल zero नहीं हो सकती, तो यह सिरफ एक ideal system उसने यहाँ पर consider किया है, कि ideal system में क्या होगा, हम friction zero कर देंगे, तो body है, वो indefinitely, यानि ला महदू time के लिए action जाई रखेगी, या move करती रहेगी, vibrate करती रहेगी, अब आगे उ in all systems, the force of reaction retards the motion, so the systems do not oscillate indefinitely, अब आगे उसने कहा practically क्या हो रहेगी, यानि कि real time में हम क्या करते हैं, कि जितनी भी bodies होते हैं, जो कि उनके अंदर friction मुझूद होती है, तो उसकी वज़ा से bodies indefinitely या ला महदू time तक oscillate नहीं करती हैं, बलके आइसा इसा उनकी motion जो friction करती है, उसक को oppose करती है, और वो system आइसा इसा रुख जाता है, या वो अपनी oscillation को कम करता आ जाता है, अब यह रहे फ्रिक्शन है, इसका मैं पहले प्रिक्शन है, कि आइसा इसा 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 उसकी energy को consume करके, system को रोग देती है, या उसको slow कर देती है, या कोई इसकी उपर different तरह की forces act कर आती है, तो इस चीज़ को कहा रहता है, damned है, या यह उसकी motion जो है, वो damp हो गई है, the damping process reduces the amplitude of vibration of motion, अब वो करता क्या है, जो यह damping था, जो हमें resistive force act कर रही थी, उसके वरह से क्या हुआ, जो उसका amplitude है, वो कम होता जाता है, vibration का और आजसे सा वो बिलकुल zero हो रहता है, या यहां पर diagram में भी नजर आ रहा है, वो बहुत ज़दा value थी और आजसे सा वो क्या होगा, कम होकर बिलकुल वो values less होते जा रहे हैं, decrease करती जा रही है, आगे उसकी example दियो ही है, यहां पर आपको headings में बता दूँ, पहली है vibratory motion, ideal system की vibratory motion, और दूसरी है practical या real time motion of systems, या vibrat practical application of damped motion, a shock absorber consists of a piston moving through a liquid such as oil, the upper part of the shock absorber is firmly attached to the body of the car, when the car travels over a bump on the road, the car may vibrate violently, the shock absorber dump these vibrations and convert their energy into heat energy or oil, अब अक्सर बच्चे आप लोगों लेका होगा कि हमारे पस गाड़ियों में जो shock absorber यूज किया रहते हैं या बाइक्स पे या हम लोग गाड़ियों किते हैं कि शॉक absorber हैं या जिसको आम तरुप हम शॉक का लफ़ यूज करते हैं, एक्छिलिन उनका काम क्या होता है जब हम गाड़ी किसी जम्प के उपर से या किसी गड़े में से गुजारते हैं तो हमें बहुत ज़्यदा वो जम्प लग सकता है लेकिन जब हम shock absorber अच्छी quality के यूज किया जाएंगे तो फिर वो shock absorber जोते हैं उस shock को absorb कर लेते हैं और जो भी वो सवार है जो गाड़ी के उप पर राइड कर रहा है या बाइग या cycle के उपर तो उसको फिर वो कम से कम shock जो है वो feel होगा इसको भी यहाँ उसने explain कर दिया अब इसमें किया रहता है इस तरीक कैसे होता है इसमें आपके पास यह उपर अपर पार्ट है जो के body की surface को या car की surface को attach कर दिया रहता है और यह fluid जो है यह उपर की तरफ मूव करेगा और यह इसकी पर अगर हम direct contact रखें तो क्या होगा कि यह इसकी उपर jump जदा feel होगा उसको जो भी rider है लेकिन यह जो liquid इसके अंदर होता है यह क्या करता है यह उस चौक को absorb कर लेता है और इसकी वाला से यह जो rider है उसकी उपर जो है यह गाड़ी के अंदर जो बंदा मजूद है उसको इसका jump मैसूस नहीं होता है दूसरा यह पतार है कि अगर हम इसको directly contact कर दें इस तरीके से तो क्या होगा जितना भी jump पाएगा तो यह पूरे का पूरा jump यहाँ पे हमें इसके अंदर feel होगा लेकिन जब इस तरीके से हम अब वो करता क्या है उसने बताया कि यह जो energy होती है शौक की उसको यह liquid जो है इसको absorb करके तो heat energy में change कर देता है तो यह आपकी इसकी practical application हो जाएगी या इसके example हो जाएगी shock absorbers की इसके बाद आ गया है wave motion वेव मोशन क्या है इसको study कर लेते हैं सबसे पहले आप wave की भी definition दे equal interval of time वो कहता है कि wave क्या है disturbance है किसी medium में जिसके वाला से उसके particles वाइबरेट करते हैं अपनी mean position के इदगेद और equal interval of time में यह जो intervals का time है वो equal होगा equal intervals में वो वाइबरेट करेगा तो यह इसकी definition हो जाएगी बच्छे आज के lecture में आप लोग इतना ही तियार करें कल हम इंशा यह जाता है कि हमती force की मुझूद्किए में system क को damn documentation कहा रहता है क्या उसने कहा कि कि जब भी कि कि रेजिस्टरिक फोर्स होती है को यह surface जब रजिस्टरिक फोर्स लगा रही होते है उस system की जो बॉडडी isolate करेगी उसकी motion को damn documentation कहा जाएगा किसी भी resistance या मुखालिफ व्जू में अब उसमें उसको वजाहत कर रहा है किसी फ्रिक्षिन्टर्ड वर्चिस्ट्रस की गारमश्ड़की में में र्स्टोर्िंग फॉर्स के जिस्ट के जिसम की वैप्रिट्र्री फॉल्चिन्स में वजूर्फ पर प्र तो प्छिंगा से वो ला महदूद वक्त तक मोशन जारी नहीं रख सकते हैं वक्त के साथ फ्रिक्शन जिसम के मेकानिकल अंट्जियों कम करती है और इस तरह से कि मोशन को डैंप्ट ऑशिलेशन कहते हैं यह डैंपिंग ऑशिलेशन यह डैंपिंग मोशन और एंप्लिचूट को बतरीच कम क करते जाते हैं उसकी वजा क्या है उसकी वरकिंग करने लिए हम एंटर्जी इसको करते हैं वह रेजिटनश जो है आई से सबक्सक्राइ। कर पकार तो इसकी अप्लियों की मिसाल हो जाएगी अब ऊसके आगए उसने एक्जाम्पल दी है या वजाहत की है किस तरीके से हम इ किसी मायाच जैसा के आईल में मोशन करता है शाक अब्जॉर्बर का बलाई हिस्सा कार वायरा की बाडिक सा जुड़ा होता है जब कार पर मजूद कार रोड पर मुझूद किसी उपरी सथर के उपर से घुजरती है तो यह शिद्द से वाइबरेट करती है शाक आप लोग क्या सकते हैं कि उंची जगह से रोड के उपर से जम्प के उपर से या किसी गड़े में से जब गुजरें तो हमें जो सवार है गाड़ी का या बाइक वायरा का उसको कम से कम उसका शौक फिल हो कि कम से कम जटका लगे तो अब यह वर्किंग कैसे करता है सबसे अब देखें तो उसमें बताया है उसने सबसे उपर वाला पार्ट है ये गाड़ी के फ्रेम से या बाइक के फ्रेम से जड़ा होगा निचे ये वील के एकसल के साथ ये वील से जड़ा होता है और इसके अंदर से ये एक पिस्टन है जिसमें ये लिक्विड या माया फिल आम तर्दोर पे इनके दर्मियान में शॉक अब्जॉरबर का काम करता है। अब इसका फायदा क्या होता है। और ये इसकी example हो जाएगी, या इसकी अतलाग हो जाएगी अप्लिकेशन आजाएगी. इसके बाद अगला टॉपिक है वेव मोशन का उसकी definition देख लेते हैं पहले. ये वेव किसी वास्ते या मीडियम में पैलश्युदा ऐसरे खलल को कहते हैं जिससे मीडियम के जराद अपनी वस्तु पूशन के इड़ियत मतवादेर वाईप्रेटरी मोशन करते हैं। वो बतारा है कि ये किसी मोशन में ऐसा खलल या ऐसी तबदीली जिसकी वर्ण से वीडियम के ज़राद अपनी वस्ति विशन के इद्गित वाइबरेट करते रहें अपनी सेंटर के इद्गित वाइबरेट करते रहें उसकी मोशन को वेव कहते हैं यह तो खलल उसके में पैदा होता है उसकी वर्शन को वेव कहते हैं तो बच्छे यह डैफिनिशन आजा पाऊने हैं याद कर लिने कल हम इसको बाकी डिसकस करेंगे तेंक यू